स्वागत आप सभी का अपने YouTube channel education point पर। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ की physical education का Chapter 4। फ्रेंड्स, ये Chapter 4 का पार्ट नंबर 4 है, ठीक है फ्रेंड्स, और इसी पार्ट में मैं आपका चैप्टर कंप्लीट करवा दूंगी, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए, सबसे पहले है अक्षमता शिष्टाचार। फ्रेंड्स, अक्षमता शिष्टाचार का मतलब होता है जो अक्षमता वाले, जो अक्षमता वाले जो बच्चे होते हैं या फिर अक्षमता वाले जो व्यक्ति होते हैं, उनके साथ किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, यह अक्षमता शिष्टाचार में सिखाए जाते हैं। तो इसमें ये सारे लिखे हुए, अब हम इसे पढ़ते हैं। सबसे पहले इसमें है उचित शब्द का चयन। फ्रेंड्स, अगर हम अक्षमता वाले किसी व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं तो उसके साथ क्या करना चाहिए, हमें उचित शब्द का प्रयोग करना चाहिए। उसे हमें, जैसे कि हमें उस व्यक्ति को यह नहीं बोलना चाहिए कि वह लंगड़ा है, हमें उसकी जगह उस व्यक्ति को यह बोल सकते हैं कि यह अक्षम है, अपने पैरों से अक्षम है, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं हम। अब देखिए, हाथ मिलाना। फ्रेंड्स, हाथ मिलाना, हम अगर किसी अंधे व्यक्ति के पास जाते हैं जिसके पास आंखें नहीं हैं, तो फ्रेंड्स उसके पास जाके हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, हमें हाथ मिलाना चाहिए। हम अगर ऐसे किसी व्यक्ति के पास जाते हैं जिसके पास आंखें नहीं हैं, वह ब्लाइंड है, तो हमें क्या करना चाहिए, उसके पास जाकर क्या करना चाहिए, उनसे हाथ मिलाना चाहिए, जिससे उन्हें यह अनुभव हो जाए कि मेरे पास कोई व्यक्ति आया हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है सहायक की सहायता के बिना मिलना। हमें जो भी व्यक्ति अक्षमता के वजह से पीड़ित है उस व्यक्ति के पास हमें सहायक के बिना जाना चाहिए। अगर हम किसी सहायक के साथ जाएंगे तो उसे इस बात का एहसास होगा कि मेरे अंदर यह कमी है जिसकी वजह से यह अपने साथ सहायक को लेके आया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमें सहायक की सहायता के बिना ही उससे मिलना चाहिए। अब अगला है ध्यान पूर्वक संपर्क में आना। हमें क्या करना चाहिए, ध्यान पूर्वक उस व्यक्ति के संपर्क में आना चाहिए। हमें उस जिस व्यक्ति से हम मिलने जा रहे हैं उस, उसके संपर्क में आना चाहिए सबसे पहले तो, ठीक है, उससे क्लोज होना चाहिए, उसके संपर्क में आना चाहिए। अब अगला है अपनी पहचान तथा साथ में आए दूसरे व्यक्ति की पहचान करवाना। हम अगर किसी नेत्रहीन के पास जा रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए, अपनी पहचान देनी चाहिए, अपना नाम बताना चाहिए और साथ में आए हुए अगर हमारे साथ कोई भी व्यक्ति है तो हमें उसका भी नाम बताना चाहिए, उस व्यक्ति की पहचान उस नेत्रहीन व्यक्ति से करनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है समान महत्व देना। फ्रेंड्स, जो व्यक्ति अगर अक्षमता है उस व्यक्ति के अंदर तो हमें उस व्यक्ति को यह अनुभव नहीं करवाना चाहिए कि उसके अंदर कोई कमी है। हमें उसे भी वही दर्जा देना चाहिए जो हम एक सामान्य व्यक्ति को देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सामान्य व्यक्ति को देते हैं उसी प्रकार का दर्जा देना चाहिए, उसी प्रकार से उसका सम्मान करना चाहिए।
अगला है दया का भाव प्रकट न करना। हम अगर अक्षमता वाले व्यक्ति से बातचीत करते हैं तो उसके सामने हमें क्या कर, नहीं करना चाहिए, दया का भाव प्रकट नहीं करना चाहिए। हमें उन्हें ऐसे हीन भावना से नहीं देखना चाहिए या फिर यह नहीं दिखाना चाहिए कि हम उन पर दया करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है व्हील चेयर पर न झुकना। अगर कोई व्यक्ति पैरों से अक्षम है तो हमें उसकी जो हिल व्हील चेयर होती है फ्रेंड्स, व्हील चेयर, उस पर हमें नहीं झुकना चाहिए जिससे वह गिर सकता है। हमें ऐसे काम नहीं करने चाहिए। अब है जब तक अक्षम व्यक्ति आपकी सहायता स्वीकार न करे तब तक प्रतीक्षा करें। फ्रेंड्स, जब तक जो अक्षम व्यक्ति है आपकी सहायता नहीं माँगता है, जब तक अक्षम व्यक्ति आपकी सहायता नहीं माँगता है जब तक हमें रुकना चाहिए। अगर वह आपकी सहायता माँगता है तो आपको दे देनी चाहिए, पर हमें यह नहीं दिखाना चाहिए कि हम उन्हें सहायता दे रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जब तक वह आपकी सहायता स्वीकार न करे, जब तक वह आपकी सहायता को न लेना चाहता हो, जब तक हमें नहीं देनी चाहिए, उसकी प्रतीक्षा करनी चाहिए उचित समय की। ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगला है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण करने की रणनीति। ठीक है फ्रेंड्स, जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं, अगर हम उनकी शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर रहे हैं तो हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। तो सबसे पहले है स्वास्थ्य जांच। फ्रेंड्स, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, अगर हम उनके शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर रहे हैं तो हमें उनकी स्वास्थ्य जांच करवा लेनी चाहिए, जिससे हमें पता चल जाएगा कि उन्हें किस प्रकार की समस्या है, इसके अनुरूप हम उनकी शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें ही आएगा। अब देखिए बच्चों के पूर्व अनुभव को जानना। फ्रेंड्स, यह भी एक महत्वपूर्ण है कि बच्चों का जो पूर्व अनुभव है उसकी जांच करें। अगर हम शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर रहे हैं तो उस समय हमें उस बच्चे का जो अक्षमता से पीड़ित है, अक्षम है, दिव्यांग जो बच्चा है, उसके अनुभव को जान लेना चाहिए कि उसने अपने जो अनुभव में पूर्व अनुभव, जो उसका पूर्व जो अनुभव है उसमें उसने क्या किया, जिसकी मदद से हम उनके लिए शारीरिक क्रियाएं, एक बहुत ही अच्छी शारीरिक क्रियाएं निर्धारण कर सकते हैं। अगला है रुचि। फ्रेंड्स, जो दिव्यांग जो बच्चा है जिसके लिए हम शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर रहे हैं, उसकी रुचि का हमें पूरा पूरा ख्याल रखना चाहिए, जिसकी वजह से वह अपने शारीरिक क्रियाओं को अच्छे ढंग से कर सके रुचि के साथ। अगला है क्षमता। हमें दिव्यांग व्यक्ति की जिसके लिए हम शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर रहे हैं उसकी क्षमता की जांच कर लेनी चाहिए कि वह किस कार्य को करने में कितना सक्षम है, जिसके दौरान हम उनकी शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण कर सके, जिसकी वजह से उन्हें कोई परेशानी ना हो शारीरिक क्रियाएं करने में। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो सकता है इसमें। अगला है रूपांतरित उपकरण। फ्रेंड्स, रूपांतरित उपकरण जब हम दिव्यांग बच्चे के उपकरणों का निर्धारण करते हैं तो हमें उनके जो क्षमता है उसको जांच लेना चाहिए कि वह उनके लिए जो उपकरण हम निर्धारित कर रहे हैं वह सही भी है या नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर ना हो तो हमें उनको बदल देना चाहिए। अगला है रूपांतरित नियम। फ्रेंड्स, जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं उनके लिए जो नियम तय किए जा रहे हैं, उनका जो रूपांतरण किया जा रहा है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए जो नियम तय किए जा रहे हैं, उनका ख्याल रखना चाहिए कि वह उनके क्षमता के अनुसार है या नहीं है। अगला देखिए अनुदेश। फ्रेंड्स, हम जो अनुदेश देते हैं विशेष विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को या दिव्यांग बच्चों को, तो उनके अनुदेश उनके अनुसार होने चाहिए। उदाहरण के लिए अगर हम किसी नेत्रहीन व्यक्ति को अगर कोई अनुदेश दे रहे हैं तो हमें उन्हें लिखे हुए न देकर उन्हें सुनने वाले अनुदेश देने चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अगला देखिए साधारण से मुश्किल। फ्रेंड्स, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनके लिए हम जब शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण करते हैं तो हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हम उनके लिए क्या करें, पहले साधारण से शुरू करें उनकी शारीरिक क्रियाएं, फिर हम मुश्किल पर जाएं, ना कि मुश्किल से शुरू करें, जिससे उन्हें आसानी रहेगी। अगला, सभी अंगों का उपयोग। जब हम विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शारीरिक क्रिया का निर्धारण करते हैं, करते हैं तो उनके सभी अंगों का प्रयोग हो, ऐसा हमें ध्यान में रखना चाहिए। उनके जो अंग है उनका शारीरिक क्रिया करते समय उनके सभी अंगों का प्रयोग हो, यह ध्यान रखना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, जिससे उन्हें मदद भी मिल सकती है। फ्रेंड्स, अगला है हमारे सामने विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए शारीरिक क्रियाओं के लाभ। अगर हम विशेष आवश्यकता वाले बच्चे यानी कि दिव्यांग बच्चों के लिए जब हम शारीरिक क्रियाओं का निर्धारण करते हैं तो उनसे कौन-कौन से लाभ होते हैं, ये हमारे सामने है। तो फ्रेंड्स, इन्हें छह भागों में विभाजित किया गया है। शारीरिक सुधार, सबसे पहले हम शारीरिक सुधार देखते हैं। इसमें है देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले एकाग्रता है शारीरिक सुधार में। एकाग्रता का मतलब है किसी एक स्थान पर अपना ध्यान केंद्रित कर पाना। अगर जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं अगर वह शारीरिक क्रियाएं करते हैं तो उनसे क्या होगा, उनका ध्यान एकाग्रत होगा। ठीक है फ्रेंड्स, वह अपना ध्यान किसी एक चीज पर लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है लचक। जो दिव्यांग बच्चे हैं जो शारीरिक क्रियाओं क्रियाएं करते हैं, इनसे उनका एक सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि उनकी जो शारीरिक जो सुधारों में यह लाभ होता है कि उनका जो शरीर होता है वह क्या होता है, लचना लचक आ जाती है उनके शरीर में। ठीक है फ्रेंड्स, अब अगला शक्ति। अगर विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं वह शारीरिक क्रियाएँ करते हैं तो उनके जो शरीर में क्या रहती है, शक्ति रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, शक्ति मतलब एनर्जी रहती है। कोई भी कार्य करने की शक्ति उनके शरीर में हो जाती है। उन्हें हाँ, उन्हें थोड़े थोड़े काम करने के बाद थकावट महसूस नहीं होती है, उनकी शक्ति में क्या होती है, वृद्धि होती है। अगला सहनशीलता। जो शारीरिक क्रियाएँ करते हैं दिव्यांग बच्चे, उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर यह लाभ बढ़ता है कि जो उनकी सहनशीलता है उसमें क्या होती है, वृद्धि होती है। सहन करने की क्षमता में क्या होती है, वृद्धि होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है हृदय संबंधी सुधार। जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं उनके अंदर शारीरिक क्रियाओं का लाभ सबसे बड़ा ये होता है कि उनके हृदय में क्या होता है, सुधार होता है। उनके हृदय में हृदय संबंधी सुधार होता है। अगर उन्हें हृदय संबंधी कोई भी बीमारी है तो उनके हृदय में सुधार होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और वैसे भी उनके जो हृदय की जो धड़कन है उनमें भी सुधार होगा और हृदय संबंधी लाभ उन्हें मिलेंगे। अगला मोटापे से बचाव। जो शारीरिक क्रियाएं करते हैं दिव्यांग बच्चे तो उनके अंदर क्या होता है, मोटापे, जो उनका जो मोटापा है वो नहीं बढ़ता है, उससे क्या होता है, उन्हें बचाव रहता है। वह क्या रहते हैं, सामान्य रहते हैं, न ज्यादा मोटे न ज्यादा पतले। ठीक है फ्रेंड्स, तो मोटापे, जो मोटापे से बीमार नहीं हो पाते। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर वह पहले से ही दिव्यांग है, उनके अंदर कोई परेशानी है, अगर वह मोटापे से भी पीड़ित होंगे तो क्या होगा, मोटापे संबंधी बीमारियां होंगी जिससे उन्हें और मुश्किल होगी। तो मोटापे से बचाव होता है, सबसे बड़ा अच्छा जो लाभ है, सबसे ज्यादा है। अब देखिए दूसरा है हमारे सामने मानसिक सुधार। अगर जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं शारीरिक क्रियाएं करते हैं तो क्या होता है, मानसिक सुधार होता है। उनका जो मस्तिष्क है उसमें क्या होता है, सुधार होता है। और मानसिक सुधार का मतलब यह होता है कि उनके जो मन में किसी भी प्रकार का डिप्रेशन नहीं रहता, चिंता नहीं रहती, वह चिंता मुक्त हो जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, वह मानसिक रूप से क्या हो जाते हैं, स्वस्थ हो जाते हैं और उन्हें अच्छा महसूस होता है। अगला है आत्मसम्मान। जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनके अंदर क्या होता है, आत्मसम्मान में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, आत्मसम्मान में वृद्धि हो जाती है, जिससे कि वह कोई भी कार्य करने में सक्षम हो जाते हैं। फ्रेंड्स, मन, ये तो आपने सुना ही होगा, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो अगर हमारा आत्मसम्मान, हम अगर अपने मन में ही हार जाएँगे, हम पहले ये सोच लेंगे हम ये कार्य नहीं कर सकते हैं, तो कोई कितना भी बल लगा ले पर हम वो कार्य नहीं कर सकते। अगर हमने यह ठान लिया कि हम ये कार्य कर सकते हैं तो हम ये कार्य कर सकते हैं, तो आत्मसम्मान उनका क्या रहता है, उसमें वृद्धि हो जाती है, तो वे हर कार्य करने में सक्षम हो जाते हैं ज्यादातर। ठीक है, और देखिए ये आपके लिए भी लागू होता है कि अगर अभी से आप अपने मन में ठान लेते हैं कि हमें अपने मार्क्स अच्छे लाने हैं, हमें 95 प्लस मार्क्स लाने हैं या 90 प्लस मार्क्स लाने हैं, तो आप अपना कोई भी उद्देश्य बना लेते हैं तो क्या होता है, आप उसमें सक्षम बन जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप वो कर लेते हैं। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, अभी आपको हारना नहीं है। आपको एंड जो आपका जो एंड आएगा ना, बोर्ड एग्ज़ाम आ जाएँगे, जब भी, भी नहीं हारना है। अगर आप उस समय भी ये सोचते हैं ना कि हम कुछ कर सकते हैं तो आप अवश्य कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप पहले ये सोच लेंगे आप नहीं कर सकते हैं तो चाहे मैं आप पे ज़ोर लगा लूँ या चाहे आप मेरी कितनी वीडियोस देख लो, उसका कोई लाभ नहीं है आपको। ठीक है फ्रेंड्स, आपको अपने मन में यह ठानना ही होगा कि आप अच्छे मार्क्स लाएँगे। चलिए अगला है अच्छा स्वास्थ्य। फ्रेंड्स, विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं, जो शारीरिक क्रियाओं में भाग लेते हैं, जो शारीरिक क्रियाएँ करते हैं, तो उनका क्या होता है, स्वास्थ्य क्या हो जाता है, अच्छा हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, उनके स्वास्थ्य संबंधी जो भी बीमारियाँ वो दूर हो जाती हैं ज्यादातर, और वो अच्छा हो जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला व्यक्तित्व को बढ़ाना। फ्रेंड्स, व्यक्तित्व सबसे पहले हम क्या देखते हैं, किसी व्यक्ति को हम कैसे हम जज करते हैं, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि उसका व्यक्तित्व कैसा है, वह दिखने में कैसा है, उसका व्यक्तित्व कैसा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो व्यक्तित्व में सुधार हो जाता है उनके, जो वो व्यक्तित्व होता है, उन जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं, जो शारीरिक क्रिया करते हैं, उनका जो व्यक्तित्व होता है उसमें क्या होता है, वो बढ़ जाता है, जिससे वो आकर्षक लगते हैं हम सभी को। ठीक है, अब देखिए सामाजिक लाभ। जो विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे हैं, जो शारीरिक क्रिया में भाग लेते हैं, तो क्या होता है, उनको सामाजिक लाभ होता है। अगर उनका व्यक्तित्व तो बढ़ रहा है तो उनको सामाजिक लाभ होना ही है। अगर हम उससे प्रभावित हो रहे हैं तो सामाजिक लाभ होगा। ठीक है फ्रेंड्स, वो समाज में अच्छे लगेंगे। ठीक है, और सामाजिक लाभ इस प्रकार से भी हो सकता है, वह समाज में बिना किसी संकोच के किसी से भी अपने मन की बात क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं, अपने विचार प्रकट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, वो समाज का हिस्सा बन सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ जो यह वीडियो है यह भी खत्म होती है और हमारा जो चैप्टर है वो भी कंप्लीट हो गया है। मैं आपसे आशा करती हूँ कि आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर समझ में आया हो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, आपको समझ में आया हो, तो प्लीज फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो मेरी जो वीडियोस की नोटिफिकेशन है आपके पास नहीं आ सकती। ठीक है फ्रेंड्स।